नमस्कार बच्चों, मैं संजय चौहान आपका स्वागत करता हूं आपके अपने खुद के discovery study circle परिवार में। और एक नई क्लास, एक नया कंसेप्ट, हिंदी की क्लास आज है। किसकी बच्चों? हिंदी की। हिंदी क्लास में आज हम लोग स्टार्ट करते हैं बच्चों क्रिया। क्रिया देखो, हमने संज्ञा सर्वनाम दोनों कंसेप्ट बिल्कुल पूरे तरीके से बढ़िया तरीके से कर लिए। सर्वनाम में हमने एक चैप्टर और किया था, सर्वनाम कारक रचना। आज हम पढ़ेंगे क्रिया। क्रिया के बारे में देखो बच्चों, क्रिया से ध्यान रखेगा, क्रिया बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर है। जिस पेपर में 30, 35, 40 क्वेश्चन हिंदी के आते हैं, उसमें आपको एक दो क्वेश्चन क्रिया का जरूर मिलेगा। क्रिया को समझने के बाद वाच्य समझ में आते हैं, और क्रिया और वाच्य को समझने के बाद जो वाक्य होते हैं, मिश्र वाक्य, ये सब वाक्य, ये समझ में आते हैं। तो एक चीज दूसरी चीज से जुड़ी हुई है बच्चों। तो उसी क्रम में जो हिंदी क्रम हमारा चल रहा है, उसी क्रम में आज की क्लास किस चीज की है? क्रिया की क्लास है। किसे बोलते हैं बच्चों क्रिया? क्या होती है क्रिया? अंग्रेजी में बोलते हैं वर्ब। क्या बोलते हैं? वर्ब। हिंदी में बोलते हैं क्रिया। किसी भी वाक्य में, किसी भी वाक्य में जिस शब्द से, किसी भी वाक्य में जिस शब्द से काम का होना पाया जाए, काम का होना पाया जाए, यानी जिस शब्द से हमको यह पता चले कि कोई कार्य हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो उस शब्द को हम उस वाक्य में क्रिया कहते हैं। किसी भी वाक्य में तीन शब्द जरूर ध्यान रखिएगा बच्चों। पहला कर्ता, दूसरा कर्म और तीसरी क्रिया। तीसरी क्रिया। वाक्य की सार्थकता इसी में होती है कि इनका क्रम बना रहे। राम किताब पढ़ता है, राम पुस्तक पढ़ता है। राम क्या हुआ? काम करने वाला। पढ़ता है, राम पुस्तक पढ़ता है, तो पुस्तक कर्म हुआ और पढ़ता क्या हुई? क्रिया हुई। तो इनमें क्रम होना चाहिए कि कर्ता, कर्ता के बाद क्या? कर्म, और कर्म के बाद क्रिया। ये नहीं पढ़ता है राम पुस्तक, पढ़ता है राम पुस्तक, तो पढ़ता है हमने पहले बोल दिया क्रिया, पढ़ता है राम कर्ता फिर बोल दिया, पुस्तक कर्म बाद में बोल दिया। यह वाक्य की सार्थकता नहीं हुई।
क्रमबद्धता नहीं हुई। कई बार एग्जाम में वाक्य को क्रम से लगाना भी आता है, तो उस क्रम से लगाने में इसी बात का ध्यान रखना होता है कि कर्ता के बाद क्रम आना चाहिए, क्रम के बाद क्रिया। या कई बार कर्ता का विस्तार होता है, कई बार क्रम का विस्तार होता है, कई बार क्रिया का विस्तार होता है। तो जो विस्तार भी होगा वो कर्ता के बाद होगा। जैसे अगर मैं कहूं राम कमरे में बैठकर पुस्तक पढ़ता है, तो राम कमरे में बैठकर, कमरे में बैठकर पुस्तक पढ़ता है, तो ये कर्ता का विस्तार हुआ, कर्ता का विस्तार हुआ। राम पलट पलट कर पुस्तक पढ़ता है, तो पलट पलट कर क्या? पुस्तक, ये क्रम विस्तार हुआ। तो कर्ता विस्तार, क्रम विस्तार, ये हमेशा कर्ता विस्तार तो कर्ता के बाद आएगा और क्रम विस्तार तो क्रम के बाद आएगा। एक वाक्य में तीन चीज याद रखिए आप, कर्ता क्या है, क्रम क्या है और क्रिया क्या है। ये तीनों चीज आपको, आपको वाक्य में पता है तो आपको बहुत कम समस्या आने वाली है इस चैप्टर के अंदर। ठीक है बच्चों, चलिए क्या होती है क्रिया? वाक्य में जिस शब्द से किसी काम का होना पाया जाए, वाक्य में जिस शब्द से किसी काम का होना पाया जाए उसे हम क्रिया कहते हैं। कैसे? मान ले मैं लिखूं राम पुस्तक पढ़ता है, राम पुस्तक पढ़ता है, तो राम तो कर्ता हो गया, पढ़ना क्या होगी? पुस्तक होगी। ओ पढ़ता क्या है? क्रिया होगी। पुस्तक क्या हो गया? कर्म हो गया। राम पुस्तक पढ़ता है, ये क्रिया है, ये क्रम है और ये कर्ता है। तो कर्ता के बाद क्रम और क्रम के बाद क्या है? क्रिया, और क्रिया के बाद क्या है? हेल्पिंग वर्ब आई है बच्चों। तो ये ध्यान रखना आप, वाक्य में कर्ता कर्म क्रिया की क्रमबद्धता होती है। तो किसी वाक्य में राम क्या करता है? पढ़ता है। भाई राम पुस्तक का क्या कर रहा? पुस्तक पढ़ता है। राम पुस्तक लिखता है, तो राम पुस्तक का क्या करता है? लिखता है, लिखना क्रिया होगी। राम पुस्तक फाड़ता है, तो फाड़ना क्या होगी? क्रिया होगी। तो ये भागना आप, तो जिस शब्द से काम का होना पाया जाए उसे हम बोलते हैं क्रिया। बात स्पष्ट होगी? चलिए यही बात समझानी थी। अब देखो हिंदी व्याकरण में धातु, हिंदी व्याकरण में धातु से क्रिया बनती है या धातु के अंत में प्रत्यय लगाने से क्रिया बनती है। कुछ मूल धातु भी होती है जो स्वयं क्रिया के रूप में प्रयोग होती हैं। धातु किसे कहते हैं हिंदी में? हिंदी में धातु बच्चों मूल शब्द को कहते हैं। किसे कहते हैं? मूल शब्द को धातु कहते हैं। मूल शब्द को क्या कहते हैं? धातु कहते हैं। और धातु से क्या बनती है? धातु के अंत में प्रत्यय लगाने से हमारी क्रिया बनती है।
धातु के अंत में क्या लगाने से? प्रत्यय लगाने से क्या बनती है? क्रिया बनती है। तो क्या बच्चों, धातु मूल शब्द होते हैं, उनमें बात क्या लगाओ? प्रत्यय, क्या बनेगी? क्रिया बनेगी। जैसे मैं लिख रहा हूं, लिख, पढ़, जय, गा, ये बच्चों क्या है? ये मूल धातु हैं, ये धातुएं हैं। लिख, लिखना, ना लिख दिया आपने, क्या लिख दिया? ना, ना प्रत्यय हो गया, क्रिया बन गई। आपने बाद में लिख दिया लिखे, ए लिख दिया, ए प्रत्यय हो गया। लिखे, लिखा, आ लिख दिया, आ प्रत्यय हो गया। लिखी, ई लगा दिया, ई प्रत्यय हो गया। तो मूल शब्द क्या है? मूल शब्द बच्चों इसमें क्या है? लिख है। तो लिखी क्या हुई? धातु हुई। ऐसी पढ़ना, पढ़ो, पढ़ूं, पढ़े, पढ़ो, पढ़ा, पढ़ूं, पढ़ना, पढ़ता है, ता लगा दिया आपने, क्या बन गया? पढ़ता बन गया। तो धातु के अंत में प्रत्यय लगाने से क्या बनती है? क्रिया बनती है। याद रहेगी बात, धातु के अंत में प्रत्यय लगाने से क्या बनती है? क्रिया बनती है। यह बात स्पष्ट हो जानी चाहिए। जो मूल शब्द बसता है उसे क्या बोलते हैं? धातु, ठीक ना। मूल शब्द और भी होते हैं, संज्ञा भी मूल शब्द होती है, पर संज्ञा के अंत में प्रत्यय लगाने से कुछ ही शब्द है जहां क्रिया बनती है, उसे बोलते हैं नाम धातु क्रिया। हथियाना, लठियाना, वो अलग हो गया। पर जो शब्द मूल शब्द है ना, जो धातु होती है, वही क्या होते हैं? मूल शब्द होते हैं हिंदी में, और उन्हीं से क्या बनती है? क्रिया बनती है। क्या लगाने से? प्रत्यय लगाने से। अब जो धातु, जा देखो, जा, जा अपने आप में कोई वर्ण या कोई अक्षर नहीं है। जा का मतलब होता है बच्चों उत्पन्न होना। क्या मतलब होता है? उत्पन्न होना। उत्पन्न होना कैसे? जैसे आपने लिखा जलज, जलज, तो धातु से पहले आ गया जल, तो क्या मतलब बनेगा? क्योंकि यौगिक शब्द हो गया ना, ये दो शब्द जुड़ गए। जहां दो शब्द जो अर्थपूर्ण शब्द जुड़ जाते हैं उसे यौगिक शब्द बोलते हैं। तो जलज क्या है? ये शब्द यौगिक है, रूढ़ शब्द नहीं है ये। ये शब्द क्या है? यौगिक शब्द है। लिख, लिख रूढ़ शब्द है, पढ़ रूढ़ शब्द है, ठीक ना। जिन शब्दों का खंडन सार्थक नहीं होता उन्हें रूढ़ शब्द कहते हैं। जलज एक यौगिक शब्द है, जल में उत्पन्न होने वाला। कमल, पंकज, पंक यानी कीचड़ में उत्पन्न होने वाला। नीरज, नीरज नीर में उत्पन्न होने वाला। किसमें? नीर में। नीर में उत्पन्न होने वाला कौन? पंक, कमल। तो नीरज नीर में उत्पन्न होने वाला। पंकज, पंक यानी कीचड़ में उत्पन्न होने वाला। जलज जल में उत्पन्न होने वाला। तो जय अपने आप में क्या एक धातु है, धातु अर्थपूर्ण होती है।
धातु क्या होती है? अर्थपूर्ण होती है। तो जय अपने आप में क्या है? एक धातु है। याद रहेगी बात? इस तरह का। तो ये यौगिक शब्द है। पंकज भी क्या है? यौगिक शब्द। नीरज भी क्या है? यौगिक शब्द। अगर बात केवल नीर की करें तो नीर रूढ़ शब्द है। अगर आप ना नीर को तोड़ दोगे तो नी और र बनेगा, कोई अर्थ नहीं बनने का, तो रूढ़ शब्द हो गया, ठीक है ना। तो यौगिक शब्द क्या होता है? दो अर्थपूर्ण शब्द जब आपस में मिलते हैं तो उन्हें रूढ़ शब्द कहते हैं। हालांकि ये जलज ना योग रूढ़ शब्द है। क्या है? योग रूढ़, क्योंकि योग रूढ़ खुद अपने आप में यौगिक होता है। तो क्योंकि इससे एक अलग अर्थ निकल रहा कमल का, जलज कमल अलग अर्थ निकला, तो योग रूढ़, पंकज योग रूढ़, नीरज रोड योग रूढ़, इनसे तीसरा ना अर्थ बन रहा है। नीर का अर्थ अलग है, जय का अर्थ अलग है, पंख का अर्थ अलग है, जय का अर्थ अलग है, और लेकिन अर्थ क्या बन रहा? तीसरा बन रहा कमल। तो ये योग रूढ़ शब्द होते हैं। तो धातु से मैंने आपको कितनी बातें क्लियर कर दी। धातु के अंत में प्रत्यय लगाओ तो क्रिया बनेगी। धातु मूल शब्द होते हैं, और ये मैंने आपको रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और यौगिक रूढ़ शब्द बता दिया आपको। देखो आप, ये होती है क्रिया पढ़ाने का तरीका। चलिए आप देखो, जो धातु होती है हिंदी में, जो धातु होती है ना हिंदी में, जो धातु होती है, ये धातु हिंदी में दो प्रकार की होती है। कितने प्रकार की? दो प्रकार की। एक को बोलते हैं बच्चों मूल धातु। क्या बोलते हैं? मूल धातु। और बच्चों एक को बोलते हैं यौगिक धातु। यौगिक धातु। मूल धातु क्या होती है? जब कोई मूल धातु यानी मूल शब्द, जब कोई मूल शब्द यानी मूल धातु, जब कोई मूल शब्द यानी मूल धातु क्रिया के रूप में प्रयोग हो, जैसे लिख, जैसे क्या? लिख, लिख, तो लिख क्या हुआ? मूल शब्द हुआ। लिख क्या हुआ? मूल शब्द। हम बोलते चल भाई लिख, लिख, तो क्रिया हुई ना। लिख, चल पढ़, चल खेल, चल ना, ना चल ना, जा, तो ये क्या हुई? क्रिया हुई। लेकिन इनमें हमने अंत में प्रत्यय नहीं लगाया। लिखो, चलो लिखो आप लोग, लिखो, ओ प्रत्यय लगा दिया, चल भाई लिख, तो लिख, तो लिख तो मूल धातु होगी। तो जब मूल धातु क्रिया के रूप में प्रयोग हो तो उसे मूल धातु कहते हैं। जब दो यानी एक प्रकार से दो धातु एक साथ मिले या फिर धातु के साथ प्रत्यय लगे, जब दो धातु एक साथ मिले या धातु के साथ क्या लगे? प्रत्यय लगे। जैसे लिखना, क्या बन गया? लिखना।
लिखो, लिखा। ये देखो बाद में ना, ओ, आ, ये सब जुड़ गए, ना, आ, ओ, लिखना, लिखा, लिखो, लिखना, लिखा, लिखो। ना प्रत्यय, आ प्रत्यय और ओ प्रत्यय। तो ये यौगिक धातु है। कैसी है? यौगिक। आप जानते हैं यौगिक का मतलब क्या होता है? जहां कोई दो चीज आपस में जुड़ी हो उसे बोलते हैं यौगिक। तो ये क्या होगी? लिखना, लिखा, लिखो, पढ़ना या पढ़ा, है ना, पढ़ा। तो पढ़ा में आगा जुड़ गया, बाद में प्रत्यय बन गया। खाली अगर पढ़ होगा तो कहां लिखोगे? पढ़, पढ़ केवल यहां लिखोगे। चल भाई पढ़, जा भाई, जैनी जा, जाना, जाओ, अकेले को मैं यहां जाओ, ओ प्रत्यय लगा दिया। जाना, जाना, तो जाना क्या बन गया? ना, प्रत्यय लग गया। ये कौन सी यौगिक धातु? ये कौन धातु है? ये आपकी बच्चों मूल धातु। यानी जब कोई मूल धातु ही क्रिया के रूप में प्रयोग हो तो मूल धातु क्रिया कहलाती है, और जब कोई कैसी हो तो यौगिक धातु क्रिया कहलाती है। ठीक है, ये बात समझ में आ गई होगी कि मूल धातु क्या है और यौगिक धातु क्या है। ठीक, चलिए आप देखते हैं आगे। ठीक, अब देखो, अब ये बात है ध्यान रखना आप, रचना के आधार पर और उत्पत्ति के आधार पर क्रिया पूछता है कितने प्रकार की होती है। रचना और के आधार पर, रचना के आधार पर, रचना के आधार पर क्रिया जो होती है बच्चों वो दो प्रकार की होती है, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया और कौन सी? अकर्मक। उत्पत्ति के आधार पर या व्युत्पन्न, उत्पत्ति या उत्पन्न, उत्पत्ति या उत्पन्न के या व्युत्पत्ति के आधार पर क्रिया चार प्रकार की होती है। ये ध्यान रखना आपको। कितनी रचना के आधार पर? दो, सकर्मक, अकर्मक। जो द्विकर्मक होती है वो इसी में आएगी। किसमें? सकर्मक, क्योंकि दो क्रम है ना उसमें। अध्यापक बच्चों को हिंदी पढ़ाता है, क्या पढ़ाता है? हिंदी। किसको पढ़ाता है? बच्चों को। तो क्या हो गया? दो आगे, दो क्रम हो गए, तो वो सकर्मक का भाग है, द्विकर्मक और एक कर्मक। अकर्मक तो जानते हैं इसमें कर्म नहीं होता है। तो उत्पत्ति कितनी होती है? चार। पूर्वकालिक क्रिया, कौन सी? पूर्वकालिक क्रिया। दूसरी संयुक्त क्रिया, तीसरी प्रेरणार्थक क्रिया और चौथी नाम धातु क्रिया। चार होगी। दोबारा सुन लीजिए, पूर्वकालिक क्रिया से वह पढ़कर सोता है, वह नहाकर भोजन करता है, ये पूर्वकालिक क्रिया होगी। जहां दो क्रिया साथ हो, संयुक्त क्रिया, वह दिल्ली पहुंच गया, वह दिल्ली पहुंच गया, उसने सिनेमा देख लिया, दो क्रिया साथ संयुक्त क्रिया। नाम धातु क्रिया, जहां पर संज्ञा का प्रयोग क्रिया के रूप में हो, हथियाना, लठियाना, सटियाना, बतियाना, ये कौन सी क्रिया है बच्चों? ये क्रिया आपकी है नाम धातु क्रिया। चौथी कौन सी? चौथी क्रिया आपकी बच्चों कौन सी है? प्रेरणार्थक क्रिया। जो क्रिया हम खुद करता ना करे, दूसरे से करवाए, खिलवाना, नहलवाना, पढ़वाना, है ना। मैं कहूं अगर मैं उनसे पढ़वाता हूं तो मैं खुद नहीं काम कर रहा, किसी को काम करने के लिए प्रेरित कर रहा, तो प्रेरणार्थक क्रिया होगी। ठीक, ये हम लोग बाद में पढ़ेंगे। अभी हम लोग क्या पढ़ते हैं? सकर्मक और अकर्मक क्रिया। सकर्मक और अकर्मक, इन दोनों को अलग अलग पढ़ेंगे। बहुत सारे कंफ्यूजन आपके दूर होने वाले हैं, बहुत कंफ्यूजन भी आपको होगा, पक्की बात है, क्योंकि आप लोग बहुत कुछ गलत पढ़ते आते हो, है ना। बहुत सारी चीजों में, बहुत सारे प्लेटफॉर्म पर इस तरह की बात मिलती है कि जैसे आपको मैं कह दूं, राम पढ़ता है, राम गाता है, तो इसको अकर्मक क्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? अकर्मक। अकर्मक नहीं है ये, ये क्रिया सकर्मक है। कैसे, अभी देखते हैं। सकर्मक और अकर्मक क्रिया, चलिए इसको आगे लेके चलते हैं। देखो, पहली क्रिया है हमारी सकर्मक क्रिया। कौन सी? सकर्मक क्रिया। नाम से स्पष्ट है, क्रम सहित क्रिया, क्रम सहित क्रिया, क्रम सहित क्रिया, यानी जिस क्रिया का क्रम हो, जिस क्रिया क्या हो, क्रम हो, उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। जिस क्रिया क्या हो, क्रम हो, जिस क्रिया का कर्म हो, कर्म सहित क्रिया क्या होती है? सकर्मक क्रिया होती है। यानी जिस क्रिया का क्रम हो या क्रम की संभावना हो, क्रम छिपा हुआ हो कहीं बच्चों, जैसे अगर मैं कहूं आपसे नंबर एक, जब किसी वाक्य में कोई क्रम छुपा हुआ है, क्रम दिया हुआ नहीं है, पर लेकिन क्रिया के क्रम की संभावनाएं हैं, तो उसे बोलते हैं बच्चों सकर्मक क्रिया। राम खाता है, राम खाता है, ये दो वाक्य लिखे हुए, राम खाता है, राम आम खाता है।
राम पढ़ता है। बस तीन वाक्य लिखे हुए। राम खाता है, क्रिया कौन सी हुई? खाना। खाता है, क्या खाता है? कुछ उत्तर नहीं मिला ना। राम खाता है, कुछ तो खाता होगा ना वो। राम खुद तो अपने आप को नहीं खा रहा। क्या राम अपने आप को खा रहा है? नहीं ना। जब क्रिया का प्रभाव कर्ता पर ना पड़े, जब क्रिया का प्रभाव कर्ता पर किसी भी रूप में ना पड़े, तो इसका मतलब यह कि क्रिया का प्रभाव किसी अन्य वस्तु पर पड़ रहा है। वो वस्तु भले इसमें ना दी हुई हो, है तो कहीं और, तो क्रम की संभावना है, क्रम छुपा हुआ है, तो क्रिया सकर्मक होगी। क्रिया कैसी होगी? सकर्मक क्रिया होगी। क्रम दे रहा, क्रम इसमें नहीं है, क्रम छुपा हुआ है, संभावना है क्रम की, इसमें क्रम दे दिया। राम आम खाता है, क्या खाता है? आम, स्पष्ट सकर्मक। राम खाता है, ये क्रिया बच्चों कैसी है? सकर्मक क्रिया है, अकर्मक नहीं है। यही तो लोग पढ़ते हैं अकर्मक, अग्ज क्रम तो इसमें है नहीं। अरे क्रम नहीं है तो क्या क्रिया का प्रभाव राम पर पड़ रहा है क्या? आप ये बताइए, उनसे ये पूछेगा अक्सर जी, ये बताइए क्या खाने का प्रभाव राम पर पड़ रहा है? नहीं ना, कुछ तो खा रहा होगा ना वो, आम खा रहा, सब्जी खा रहा, रोटी खा रहा, अमरूद खा रहा, बैंगन खा रहा, करेले खा रहा है ना, केले खा रहा, आइसक्रीम खा रहा, रसगुल्ले खा रहा, क्या खा रहा वो? कुछ तो खाता होगा वो। तो प्रभाव उस वस्तु पर पड़ रहा है, ना कि प्रभाव राम पर पड़ रहा है। अगर प्रभाव राम पर पड़ता तो क्रिया अकर्मक होती। मैं कहूं राम नाचता है, राम नाचता है, तो यहां नाचने का सीधा प्रभाव कहां पड़ रहा? राम पर पड़ रहा। राम सोता है, सोने का प्रभाव सीधा कहां पड़ रहा? राम पर। और नाचने का राम पर पड़ रहा, कहां पड़ रहा? राम पर पड़ रहा। तो जब सीधा प्रभाव इन पर पड़ रहा है तो कौन सी क्रिया होगी बच्चों? ये ये सकर्मक क्रिया होगी, वो अकर्मक, यानी कर्ता पर सीधा प्रभाव ना। नाच कौन रहा? राम। सो कौन रहा? राम। जब सीधा प्रभाव राम पर पड़ रहा है नाचने का और सोने का, तो कर्ता पर प्रभाव पड़ रहा है, तो कौन सी क्रिया हुई? अकर्मक क्रिया हुई। कौन सी? अकर्मक। यहां पे कर्म हो ही नहीं सकता, कर्म की संभावना है क्या? संभावना भी तो नहीं है कर्म की। राम नाचता है, राम नाचता है, यहां संभावना थी ना कर्म की, वहां संभावना भी नहीं है। क्या नाचता है? राम नाचता है।
राम नाचता है, क्या नाचता है राम? कुछ नहीं, नहीं राम जब ना कौन नाचता है तब आएगा राम नाचता है। तो नाचना का प्रभाव सीधा राम पर पड़ रहा। सोता है तो प्रभाव कहां पर? सीधा राम पर पड़ रहा। तो राम पर प्रभाव सीधा पड़ रहा है, राम पर प्रभाव सीधा पड़ रहा है, तो अकर्मक क्रिया। यहां पे प्रभाव राम पे नहीं पड़ रहा है, राम पढ़ता है तो ये बताइए पढ़ने का प्रभाव राम पर पड़ रहा है क्या? अखबार तो पढ़ता होगा, किताब पढ़ता होगा, कुछ तो पढ़ता होगा, किसी का चेहरा पढ़ता होगा, है ना। तो राम कुछ और पढ़ रहा है, स्वयं को थोड़ी पढ़ रहा है राम। तो कर्म की संभावना है, और जहां कर्म की संभावना है वहां कर्ता पर प्रभाव नहीं है, और जहां कर्ता पर प्रभाव नहीं है वहां सकर्मक क्रिया होती है। देख लीजिए कौन होती है? सकर्मक क्रिया। कंसेप्ट ध्यान रखिए आप बच्चों, क्या ध्यान रखिए? कंसेप्ट। देखिए एक तो ये याद रखिए आप, कुछ क्रिया जन्मजात सकर्मक है, ये कभी अकर्मक नहीं हो सकती। जब ये क्रियाएं प्रेरणार्थक बनती हैं तब ये क्रियाएं अकर्मक होती हैं। जैसे पढ़ना, लिखना, पढ़ना, लिखना, गाना, खेलना, बोलना, बोलना, गाना हो गया, लिखना, पढ़ना, ये सब क्रियाएं कैसी है? जन्मजात। ये सब जन्मजात है क्रियाएं सकर्मक। ये क्रियाएं कभी अपने आप नहीं हो सकती, कोई दूसरा ही इनको करेगा। बस है ना। राम सोता है, राम सोता, राम क्रिया स्वयं कर रहा सोने की। पेड़ खड़ा है, पेड़ खड़ा है तो क्रिया स्वयं हो रही ना। पक्षी आकाश में उड़ते हैं, क्रिया स्वयं हो रही है। पतंग आकाश में उड़ती है, क्या उड़ती है? पतंग। तो पतंग तो खुद ही उड़ रही ना, कर्ता पतंग ही तो है, कर्ता पक्षी तो है। अगर मैं कहूं बंदर नाचता है, बंदर नाचता है, तो बंदर स्वयं ही तो नाच रहा, कौन सी क्रिया अकर्मक? मैं मदारी बंदर को नचाता है, मदारी बंदर को नचाता है, क्या नचाता है? बंदर को। मदारी बंदर नचाता है, क्या नचाता है? बंदर। उत्तर मिलेगा ना नचाने का। तो कर, तो अब तो कोई और क्रिया कर रहा है ना नचाने की, कर तो रहा बंदर, कर कोई और रहा, कर तो बंदर ना, करवा तो कोई और रहा है राम। तो यहां क्रिया सकर्मक हो जाएगी। राम पतंग उड़ाता है तो क्रिया कौन कर रहा? राम कर रहा। पतंग उड़ती है तो कैसे उड़ रही? स्वयं। तो जो क्रिया स्वयं होती है वो अकर्मक क्रिया होती है, जो क्रिया दूसरों के द्वारा होती है वो क्रिया सकर्मक होती है। ठीक है, ये जन्मजात सकर्मक क्रियाएं, ये भी पूछता ऑप्शन देके, ये जरूर लिख लीजिएगा। कैसी क्रिया जन्मजात है? ये जन्मजात क्रिया सकर्मक क्रियाएं हैं, इन्हें कभी कोई अकर्मक नहीं बना सकता। ठीक है, चलिए अच्छा इसमें बताऊं आपको, नंबर एक, जब क्रिया का प्रभाव, पर लिख देता हूं मैं, जब क्रिया का प्रभाव कर्म पर पड़े, किस पर पड़े? कर्म पर पड़े, किस पड़े? कर्म पर पड़े, तो कौन सी क्रिया होगी? सकर्मक। नंबर दो, जब क्रिया स्वयं ना हो, जब क्रिया स्वयं ना हो, जब क्रिया के साथ, जब क्रिया के साथ क्या? क्या और किसको? का प्रश्न करें, का प्रश्न करें, उत्तर स्पष्ट मिले। उत्तर क्या मिले? स्पष्ट मिले या संभावना हो, उत्तर की संभावना हो, उसे क्या बोलते हैं? सकर्मक क्रिया। देखिए क्या लिखा मैंने, जब क्रिया का प्रभाव किस पर हो? क्रम पर हो, क्रम पर पड़े, यानी प्रभाव कर्ता पर ना पड़े। जब क्रिया स्वयं ना हो, कोई दूसरा क्रिया कर रहा हो। जब क्रिया के साथ क्या और किसको का प्रश्न किया जाए। राम पुस्तक पढ़ता है, क्या पढ़ता है? पुस्तक, उत्तर मिल गया। राम वेद पढ़ता है, क्या पढ़ता है? वेद, स्पष्ट उत्तर मिल गया।
ठीक है ना। कोई भी आप ले लीजिए, कोई भी ले लीजिए आप, से उत्तर मिलना चाहिए, क्या से पहले क्या उत्तर मिले या उत्तर मिलने की संभावना हो। राम पढ़ता है, क्या पढ़ता है, उत्तर तो स्पष्ट मिला नहीं, पर उत्तर मिलने की क्या है, संभावना है। हाँ कोई ना कोई उत्तर में जरूर होगा, तो संभावना तो ही ना उत्तर मिलने की, तो सकर्मक क्रिया होगी। प्रभाव देखना किस पर पड़ रहा, मेन चीज होता है प्रभाव देखना क्रिया का कहां पड़ रहा। अगर प्रभाव पड़ रहा कर्ता पर सीधे तो नो डाउट वो क्रिया अकर्मक होगी। प्रभाव कर्ता पर ना पड़े, किसी भी अन्य पर पड़ रहा हो तो नो डाउट वो क्रिया सकर्मक होगी। जो क्रियाएं स्वयं हो रही हो वो क्रियाएं अकर्मक होगी, जो क्रिया दूसरों के द्वारा हो रही हो वो क्रियाएं सकर्मक होगी। पेड़ खड़ा है, पेड़ क्या है, खड़ा है, तो देखो बताऊं आगे, ये देख लीजिए आप, मतलब आपने जब क्रिया का प्रभाव, ये जरूर उतार लीजिएगा आप, इसे जरूर लिख लीजिए, नहीं लिखोगे तो आपके नोट्स कंप्लीट नहीं होंगे, ये लिखोगे तभी आपके नोट्स कंप्लीट माने जाएंगे बच्चों, ये जरूर लिखना आपको, ठीक है। देखिए मैंने कहा कि क्या का क्या प्रश्न करने पर और क्या किसको प्रश्न करने पर, क्या और किसको, अगर ये दो प्रश्न हम कर रहे हैं और हमें उत्तर मिल जाए या उत्तर मिलने की संभावना हो तो वहां क्रिया सकर्मक होती है। प्रभाव किसी प्रकार से भी कर्ता पर ना पड़े, क्रम पर पड़े, तो क्रिया कौन सी होगी, सकर्मक होगी। अभी मैंने आपको ध्यान दिया था कि पेड़ खड़ा है, पेड़ खड़ा है, आपने खड़ा है से पहले क्या लगाया, क्या खड़ा है, उत्तर क्या मिला, पेड़। अब जी चौथी बात तो आपकी पूरी होगी जो चौथी आपने कही थी। अब उत्तर में क्या मिलना चाहिए, उत्तर में उत्तर स्पष्ट मिलना चाहिए, उत्तर में स्पष्ट, पेड़ खड़ा है, क्या खड़ा है, पेड़ खड़ा है, उत्तर मिला। पर भाई साहब कौन खड़ा है, पेड़ ही तो खड़ा है, कर्ता कौन हुआ, पेड़ ही तो हुआ, तो प्रभाव किस पर होगा, पेड़ पर तो होगा। जब प्रभाव कर्ता पर हो तो क्रिया कौन सी होती है, अकर्मक होती है, तो अकर्मक क्रिया है। उत्तर भले मिल जाए, उत्तर मिलना कोई क्रिया की विशेषता नहीं है। जो ना क्या और किसको जो लिखा गया है ये तो केवल एक ट्रिक बनाई गई है पहचानने की, ये कोई कंसेप्ट नहीं है। क्या और किसको कोई कंसेप्ट नहीं है क्रिया का, क्या और किसको तो केवल एक ट्रिक बना दी गई है पहचान करने की, यानी कोई कंसेप्ट में शामिल नहीं है क्रिया के। जो दो ऊपर के तीन थे वो कंसेप्ट थे, यानी कौन सा, जब क्रिया का प्रभाव क्रम पर पड़े, कर्ता पर ना पड़े तो सकर्मक क्रिया, जब क्रिया का प्रभाव कर्ता पर पड़े तो अकर्मक क्रिया। दूसरा क्या था, क्रिया का प्रभाव था ना, दू-, दूसरा क्या लिखा था मैंने आपको, तो लिखा था कि उत्तर स्पष्ट मिले, क्रम पर प्रभाव पड़े, ये सब बातें हमारी हो चुकी हैं। ठीक, जैसे मैं लिख रहा हूं, सिर खुजलाता है, सिर खुजलाता है, वह सिर खुजाता है। बूंद बूंद से घड़ा भरता है, वह बूंद बूंद से घड़ा भरता है। ये चार उदाहरण आपके सामने है। सिर खुजलाता है, सिर खुजलाता है, कौन सी क्रिया होगी सिर खुजलाता है? मैं पता नहीं आप यार आज तो शरीर में बड़ी बदन में खुज, खुजली मार रही है, खुजला रहा शरीर, सिर खुजला रहा आज तो बहुत, तो खुजली अपने आप ही तो होती है, खुजली तो होती है अपने आप होती है। तो सिर खुजलाता है यानी सिर में खुजली अपने आप मान रही है, खुजली अपने आप हो रही है सिर में, तो जो क्रिया अपने आप हो कौन सी? अकर्मक क्रिया। कौन सी क्रिया? अकर्मक क्रिया। वह सिर खुजलाता है यानी ऐसे खुजा रहा है सिर, ऐसे खुजा रहा है, अरे बाप रे खुजली हो रही है भाई, ओहो खुजली, वह सिर खुजाता है तो क्रिया कोई और कर रहा खुजाने की, सकर्मक क्रिया। बूंद बूंद से घड़ा भरता है, तो बूंद बूंद से घड़ा अपने आप ही तो भर रहा होगा, तो अकर्मक क्रिया। वह बूंद बूंद से घड़ा भरता है, सकर्मक क्रिया। बात समझ गई? ये दोनों देख लीजिए आप, इन दोनों उदाहरणों से आपके समझ में आपके ऊपर के ले जो है ना, ये जो माला ऊपर का, इसके कपाट खुल गए होंगे। वह सिर खुजलाता है, बूंद बूंद से घड़ा भरता है, वह बूंद बूंद से घड़ा भरता है, इन दोनों में अंतर है। ठीक है, चलिए ये आप जरूर लिखिए, इनका जो आप स्क्रीनशॉट लेकर इनको जरूर आप नोट करिए अपनी कापियों में, आपको बहुत फायदा होगा। देखिए, पेड़ खड़ा है, मोर नाचता है, मोर नाचता है, क्या नाचता है? मोर। कर्ता भी कौन है? मोर। तो उत्तर में क्या मिला? कर्ता मिला। कौन सी क्रिया होगी? अकर्मक क्रिया होगी। मोर नचवाता है, मोर नचवाता है, तो कोई और नचवाना ना मोर, तो क्रिया कोई और कर रहा है, सकर्मक। बिल्कुल सही कहा आपने। कौन सी? सकर्मक। जैसे राम हंसता है, राम हंसता है, राम हंसाता है, राम रोता है, राम रुलाता है। राम हंसता है, राम स्वयं तो हंस रहा होगा। क्या हंसता है? उत्तर मिला क्या? नहीं मिलने का। कौन हंसता है में राम का उत्तर मिलेगा? कौन में? अब कौन तो मैंने आपको बताया ही नहीं, क्या और किसको बताया। तो क्या हंसता है राम नहीं, कौन हंसता है में राम मिलेगा। क्या हंसता उत्तर मिलेगा ही नहीं। तो हंसने का प्रभाव सीधा कहां पड़ रहा? कर्ता पर पड़ रहा। तो कौन सी क्रिया होगी? अकर्मक। राम हंसाता है तो हंस तो कोई और रहा, हंसा कौन रहा? राम। जब क्रिया कोई और करे तो सकर्मक क्रिया। राम रोता है, कौन रो रहा? राम रो रहा। प्रभाव कहां पड़ रहा? राम पर पड़ रहा। तो कौन सी क्रिया होगी? अकर्मक होगी, सकर्मक होगी ना अकर्मक। राम रुलाता है, कोई और रुला रहा, रो कोई और रहा, तो कौन सी क्रिया होगी? सकर्मक क्रिया। और ये अकर्मक, ये अकर्मक क्रिया, ये सकर्मक क्रिया, अकर्मक और सकर्मक, है ना। पेड़ खड़ा है बच्चों, पेड़ खड़ा है में पेड़ खड़ा है ना, तो कर्ता पेड़ ही तो हुआ। पतंग, यही का पक्षी आकाश में उड़ते हैं, पक्षी आकाश में उड़ते हैं, तो पक्षी आकाश में उड़ते हैं, क्या उड़ते हैं? पक्षी। उत्तर मिल गया पक्षी, वाह भाई खुश, क्या बात होगी, उत्तर मिल गया, वाह, सकर्मक क्रिया होगी। आगे घर अपना एग्जाम देकर पता चला कि आंसर की में तो अकर्मक आ गया। अरे अकर्मक कैसे हो गया भैया? ऐसे हो गया क्योंकि पक्षी उड़ने का काम स्वयं कर रहे हैं। प्रभाव किस पर पड़ रहा? आकाश पर नहीं पड़ रहा, प्रभाव राम उस पर पड़ रहा, पक्षियों पर। है ना, पतंग आकाश में उड़ती है तो पतंग आकाश में स्वयं तो उड़ रही है, उसको उड़ा रहा होगा, हवा से उड़ रही वो। अगर हम ये कहें वह पतंग उड़ाता है, वह पतंग आकाश में उड़ाता है, या वह आकाश में पतंग उड़ाता है, क्या उड़ाता है? पतंग। कौन उड़ाता है? वह उड़ाता है, यानी राम उड़ाता है। राम आकाश में पतंग उड़ाता है, तो क्रिया कोई और कर रहा, सकर्मक होगी। पतंग उड़ती है, अकर्मक होगी, क्योंकि पतंग स्वयं उड़ रही, पक्षी आकाश में उड़ते हैं, ये क्रिया अकर्मक क्रिया है, बस ये ध्यान रखेगा, ठीक है ना। चलिए, ये हो गया आपकी सकर्मक और सकर्मक क्रिया। अकर्मक क्रिया क्या होगी? यानी जिस क्रिया का कर्म नहीं होगा, यानी कर्म रहित क्रिया। कैसी? कर्म रहित क्रिया। वो कैसी थी? कर्म सहित क्रिया। ये कौन सी है? कर्म रहित क्रिया। यानी इसकी पहली पहचान, पहली पहचान क्या? क्रिया स्वयं होती हो, क्रिया स्वयं होती हो। दूसरी पहचान, क्रिया का प्रभाव कर्ता पर पड़े। कर्ता पर क्यों पड़ेगा? जब क्रम ही नहीं है, जब वाक्य में जब क्रम ही नहीं है, ना क्रम की संभावना है, तो प्रभाव कर्ता पर तो पड़ेगा, है ना। क्रिया का प्रभाव कहां पड़ता है? कर्ता पर पड़े। जब क्रिया के साथ, क्रिया के साथ क्या और किसको, किसको का प्रश्न करे, प्रश्न करे का प्रश्न करे, उत्तर ना मिले, उत्तर ना मिले। चौथा, जब उत्तर में कर्ता मिले, क्या मिले उत्तर में? कर्ता मिले। कर्ता क्यों मिलेगा? क्योंकि क्रम ही नहीं है। जब क्रम ही नहीं है तो उत्तर में कर्ता ही तो मिलेगा। पेड़ खड़ा है, क्या खड़ा है? पेड़, तो वही हुआ। मोर नाचता है, कौन नाचता है? बहुत तो चाहिए, क्या नाचता ही ना चाहिए, कौन नाचता है? मोर नाचता है। और कौन तो हम करते नहीं, क्या करते हैं? राम नाच, राम नाचता है, राम नाचता है, क्या नाचता है? उत्तर नहीं मिला, तो कौन सा हुआ? अकर्मक होगी, क्योंकि प्रभाव किस पर पड़ रहा? राम पर पड़ रहा। अगर मैं पूछूं राम पढ़ता है, क्या पढ़ता है? उत्तर मिलने की संभावना है, कुछ पढ़ता होगा, पुस्तक पढ़ता हो, अखबार पढ़ता हो, क्या पढ़ता है? संभावना है मिलने की, तो सकर्मक क्रिया है ना। राम किताब पढ़ता है, क्या पढ़ता है? किताब सकर्मक है ही, है ना। राम बोलता है, क्या बोलता है? कुछ तो बोलता होगा, है ना। तो जो बोलता है वही उसका कर्म हो गया, जो पढ़ता है वही उसका कर्म हो गया, जो खेलता है वही उसका कर्म हो गया। पीता है, पीना क्रिया भी सकर्मक होती है जन्मजात। राम पीता है, कुछ तो पीता होगा ना, क्या पीता है राम? क्या पीता है? कुछ तो पी रहा होगा, प्रभाव उस पीने पर पड़ रहा होगा।
है ना। तो इस तरह का जहां पर हमको प्रभाव मेन देखना है, ठीक है ना। उदाहरण मैंने आपको बहुत सारे दे दिए, बोल दिए आपके सामने, उन बोले हुए उदाहरणों को आप लिखते रहिएगा, यही आपका हिंदी के नोट्स होंगे। और ये नोट्स आप ध्यान रखना बच्चों, एग्जाम के दिन आपको बड़े काम आने वाले हैं। जब आप एग्जाम देकर बाहर आओगे तो आप हमें जरूर याद करोगे कि वाह sanjay sir ने क्या हिंदी पढ़ाई थी, मजा आ गया। अड़तीस में से अड़तीस सही करके आए हैं, चालीस से चालीस सही करके आए हैं, पच्चीस से पच्चीस सही करके आए हैं, ऐसा आप जरूर बोलोगे, ये मैं आशा करता हूं। ठीक है बच्चों, तो ये तो आपकी सकर्मक और अकर्मक क्रिया होगी। अब इसके बाद जो हम पढ़ेंगे आपकी, वो पढ़ेंगे हम आपकी उत्पत्ति के आधार पर क्रियाओं के प्रकार, जो कि चार प्रकार हैं। ये हम आपकी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। ठीक है बच्चों, देखो जो हम आपको हिंदी पढ़ा रहे हैं, हिंदी आप नोट्स बनाते रहिए, बहुत आपको फायदा होगा। और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर पहली बार चैनल पर आए हैं। जो पहले से हैं वो लाइक और शेयर जरूर करें, अपने स्टेटस पर लगाएं ताकि लोगों को पता चले। आज के दौर में स्टेटस हर व्यक्ति दूसरे का देखता है, ये केवल स्टेटस नहीं है। अगर मैं बताऊं व्हाट्सएप का स्टेटस केवल स्टेटस नहीं है, व्हाट्सएप का स्टेटस तो वाकर वास्तव में जिसने लगाया उस व्यक्ति की विचारधाराओं की अभिव्यक्ति है। थोड़ा सा भी दुखी हुए मूड ऑफ लिख दिया, खुशी हुए मजा आ गया, है ना। तो उसकी अभिव्यक्ति है, उसकी दिनचर्या कैसी है, उसका स्वभाव कैसा है, उसकी आज की परिस्थितियां कैसी रही, उसकी अभिव्यक्ति है स्टेटस। तो आप भी अपने स्टेटस पर हमारी वीडियो को शेयर करें, अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।